आज चीन फिर तिल मिलाया दरसल कल भारतिय सेना दक्ष विपिन रावत ने बयान दिया कि देश को अपने दोनों मोचों पर युद्ध के लिए तयार रहना चाहिए अब जवाब में चीन ने धम की भरे सुर में कहा है कि भारतिय सेना के अधिकारियों को इतहास नहीं भूलना चाहिए भारत पर फिर तिल मिलाया चीन दोखलाम विवाद तो सुलच गया लेकिल रग रहा है कि चीन के तिल मिलाहट कम नहीं हो रही अब चीन ने आर्मी चीश भिपिन रावत का बयान पर एतराज जताया है पहले आपको दिखाते हैं कि जनरल भिपिन रावत के किस बयान पर चीन तिल मिला गया है जनरल भिपिन रावत के मुताबिक दोखलाम विवाद के तोराण चीन ने सीधे लडने से पहले ही साइबर, मीडिया, मनोवग्यानिक और इंफो वारफेर शो कर दिया था जनरल भिपिन रावत के मुताबिक हलांकि ये सीधे युद्ध में तबदील नहीं हुआ लेकिन तब भी देश को हर परिस्थती के लिए तयार रहना चाहेगी पर चाहिए जनरल भिपिन रावत के इसी बयान पर नाराजगी जताई है और एक बार फिर इतिहास किया दिलाई है जनरल भारत को उकसाने की कोशिशों में लग गया है दिल्ली सेद नीरज राजपूत करिपोर्ट ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे